हेलो एब्रिवान, मेरा नाम है डॉक्टर अनुराधा सिंग और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि भूख लगने पर नफजाज शिशू किन संकेतों से हमें ये बताता है इस वीडियो में आप जानेंगे कि जब आपका नफजाज शिशू बूखा होता है तो कैसे अपने आपको एक्स्प्रेस करता है यानि व्यक्ट करता है संकेतों की पैचान करते समय ध्यान से देखें ये ऐसी जानकारी है जो हर माता दुना को जाननी चाहिए इससे आप अपने छोटे बच्चे की आवश्यक्ताओं को बेहतर रूप से समझ सकते हैं और रियाक्ट कर सकते हैं नवजाश शिशों के हंगर साइन्स के रिए बने रहें और पेरेंटिंग और यूबॉन केर पर और ज्यानवर्दक सामगरी के लिए लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करें शिशों अपनी भूप को सुक्ष्मता से प्रदर्शित करते हैं इन संकेतों को पहचानना महज़पून है ताकि उनकी सुरश्य आप सुनिश्चित कर सकें पहला संकेत है रूटिक अपने बेबी को अपनी ओर मुड़ते हुए, मुझ खोलते हुए और चूसने के इशारे करते हुए ध्यान दे ये भूप के संकेत साफ पताते हैं कि आप उसे पीड की जरुवत है दूसरा संकेत है हाथ, मुझ की गदिविधिया अगर आपका बेबी उंगलियों को चाटने लगता है, चूसने लगता है तो दूद पिलाने के लिए तयार रहे रोना एक बाद में होने वाला भूप पर संकेत है पहले के संकेतों पर ध्यान देकर हम अपने चोटे बच्चों को इस भूप की दशाते बचा सकते हैं यह जान लेना जरूरी है कि हर शिशु के अपने विशिष्ट यानि स्पेसिफिक भूप के संकेत होते हैं अपने बेबी के hunger cues यानि भूख के संकीतों पर नजर रखकर आप अपने बेबी को एक happy बेबी बना सकते हैं और उसके उजित विकास में मदद कर सकते हैं देखने के लिए धन्यवाद और parenting tips के लिए हमारी चारेल को सब्सक्राइब करने न भूले Thank you